हरे कृष्णा, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का SSG gurukul के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। साथियों, SSC CHSL के अभी एग्जाम चल रहे हैं। पिछले एग्जाम्स को, पिछले पेपर्स को देख के हमने अंदाजा लगाया कि आपके GEOMETRY के कौन-कौन से Questions आपसे पूछे जा सकते हैं, क्योंकि GEOMETRY के क्वेश्चन हर शिफ्ट में आपको देखने को मिल रहे हैं। तो हमने सोचा कि 20-25 मिनट की आपके लिए एक वीडियो रिकॉर्ड कर दें जिसमें आगे आने वाले जो पेपर अभी जिन लोगों के नहीं हुए हैं उनको कुछ हेल्प हो सके। और 20-25 मिनट में बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, हम डायरेक्ट प्रॉपर्टीज पे चलेंगे और उस प्रॉपर्टीज का आपका रिवाइज हो जाएगा। अगर आपने कभी भी नहीं पढ़ा होगा तो आपके दिमाग में वो तब भी बस जाएगा, बस आपको एक बार देखने की जरूरत है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम अपने कॉन्सेप्ट पे चलते हैं। कॉन्सेप्ट ये है कि वृत्त के अंदर अगर हम देखें कि वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को दो समान भागों में विभाजित करता है। डायरेक्ट हम लोग क्वेश्चन पे चल रहे हैं कि ये प्रॉपर्टी सभी लोगों को पता होगा और अमूमन ये हम लोग टेंथ हाई स्कूल में ही सीख लेते हैं कि केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को दो समान भागों में विभाजित करता है। अगर आप पेपर देने जा रहे हैं तो आपको ये पता होना चाहिए जीवा क्या होता है, लंब क्या होती है, केंद्र क्या होता है, ये सारी चीजें आपको आनी चाहिए। ठीक है, तो आप कहोगे सर जो ये ओएल है, ये ओएल जीवा को दो समान भागों में विभाजित करेगा, मतलब एएल जो होगा एलबी के बराबर होगा और ये 90 डिग्री का कोण बनाएगा। कभी भी कहीं भी अगर जीवा, अगर केंद्र से जीवा पर 90 डिग्री का ये बन रहा है, कोण 90 डिग्री का बन रहा है, तो आप ये समझ लेंगे इसका उल्टा कि ये दोनों लेंथ जो होंगी एएल और एलबी बराबर होंगी। बात समझ में आई? अब चलिए इस क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन बहुत ही प्यारा है, कह रहा है दिए गए वृत्त में जीवा ए, जीवा पीक्यू, जीवा पीक्यू की लंबाई 18 है, जीवा पीक्यू की लंबाई कितनी है? 18 है। एबी जीवा पीक्यू का बिंदु एम है, यानी अगर आप देखोगे एबी जीवा पर पीक्यू, पीक्यू पर एक बिंदु क्या है, एम है। ये एम जो बिंदु है वो लंब समद्विभाजक है। एमबी बराबर 3 है, तो एबी की लंबाई आपको बतानी, एबी यानी ये पूरी लंबाई आपको बतानी है, पूरी लेंथ आपको बतानी है। बताइए कैसे बताएँगे, थोड़ा सा टाइम लीजिए और इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करिए। ठीक है, थोड़ा सा टाइम लीजिए। आप कहोगे सर अगर हम देखें कि पीक्यू इसमें 18 है, तो अगर आप देखो ये लंब समद्विभाजक है, अगर पीक्यू 18 है तो पीएम और एमक्यू क्या हो जाएगी, 9 और 9 हो जाएगी। मतलब यहाँ पे दे भी रखा है उसने कि ये कितनी है, 9 है, कितनी है, 9 है। अब अगर हम बात करेंगे, अगर हम बात करेंगे सर ये 3 है और यहाँ पे हमें दे रहा है, पूछ रहा है एबी कितनी है, तो आप जानते हो ये सर हम एक्स मान लें या इसको हम एक्स मान लें, क्योंकि ये हमारी त्रिज्या है और ये भी हमारी क्या है, त्रिज्या है, तो दोनों हमारी क्या हो जाएँगी, बराबर हो जाएँगी। ये बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट है। तो आप कहोगे सर ये अगर एक्स है, ये भी एक्स है, तो ये भी तो हमारी एक्स होगी, लेकिन ये अगर 3 है तो एक्स माइनस ये 3 हो जाएगी। तो बेसिक कॉन्सेप्ट जो आपका है वो ये कह रहा है, बेसिक कॉन्सेप्ट आपका ये कह रहा है कि आप जानते हो आधार का स्क्वायर लंब का स्क्वायर बराबर कर्ण का स्क्वायर, यानी एक्स स्क्वायर बराबर एक्स माइनस तीन का स्क्वायर और प्लस क्या कर देंगे, नाइन का स्क्वायर कर देंगे। डायरेक्ट आप देख रहे होगे एक्स स्क्वायर बराबर एक्स स्क्वायर प्लस तीन तिया नौ और माइनस तीन दूना छह एक्स, कितना हो जाएगा, सिक्स एक्स हो जाएगा, प्लस कितना हो जाएगा, नौ नौ इक्यासी हो जाएगा। एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया, इक्यासी और नौ कितना हो गया, तो आप कहोगे सर नब्बे हो गया, यानी सिक्स एक्स की वैल्यू कितनी आ गई नब्बे, और एक्स की वैल्यू यहां से कितनी आ गई पंद्रह आ जाएगी। कितनी आ जाएगी, पंद्रह आ जाएगी। तो आपको बात समझ में आई, ये वैल्यू जो आके निकल के आई है, मतलब त्रिज्या जो निकल कर आई है पंद्रह है, ठीक है, त्रिज्या निकल कर आई है पंद्रह, अगर ये पंद्रह तो ये भी क्या होगी पंद्रह होगी, तो पंद्रह पंद्रह कितना हो जाएगा तीस, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, तीस इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन आपको थोड़ा सा दिमाग लगाने की जरूरत है, अगर आप पेपर देने जा रहे हो तो थोड़ा सा दिमाग आपको चलाने की जरूरत है। क्या, तो सबसे पहले आपको समझना है, यहां पे सबसे पहले आपको क्या समझना है, जरा देखना एक मिनट। तीस इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बेसिक से, लेकिन अगर हम बहुत शॉर्ट अप्रोच से करेंगे तो आपको पता होना चाहिए कि ट्रिपलेट कौन कौन से होते हैं। ट्रिपलेट हमने यहाँ पे दे रखे हैं तीन चार पांच, पांच बारह तेरह, सात चौबीस पच्चीस। अगर हम तीन चार पांच की बात करें, तीन चार पांच की बात करें तो आप कहोगे सर ये ट्रिपलेट होता है, और ट्रिपलेट को अगर हम किसी चीज से गुणा करा दें, जैसे तीन दूना छह, चार दूना आठ, पांच दूना दस, तो ये भी एक ट्रिपलेट ही होगा। अगर हम इसको तीन से गुणा करा दें तो तीन तिया नौ, तीन चौके बारह, पांच तिया कितना हो जाएगा पंद्रह, तो ये भी एक ट्रिपलेट होगा। तो ये सारे क्या होंगे, ट्रिपलेट ही होंगे यहाँ पे, ठीक है। तो आप खुद यहाँ पे देखो, आप खुद देखो यहाँ पे, अगर आप कहोगे सर अगर हम देखें तो ये नाइन है, ये नाइन है, और ये एक क्या है, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है। अगर ये नाइन हुआ, बस आपको अंदाजा लगाना, अगर ये नाइन हुआ, यहां पे हम लिख लेंगे, ठीक है, अगर ये नाइन हुआ, अगर ये नाइन हुआ तो हम देखें तीन चार पांच का एक ट्रिपलेट होता है, तो तीन तिया कितना हो गया नौ, तीन चौको बारह, तीन पचे पंद्रह, यानी ये भी ट्रिपलेट हो गया। आधार अगर नौ है तो ये हमारा कितना होना चाहिए, पंद्रह होना चाहिए। आप सोचोगे अगर ये सर पंद्रह है तो इसका मतलब ये भी पंद्रह होगा और ये भी पंद्रह होगा, और पंद्रह में से अगर तीन जाएगा तो क्या ये हमारा बारह आ रहा है? आप कहोगे सर बारह है, तो यहाँ पे नौ, बारह और पंद्रह सेटिस्फाइड करा जाएगा। आंसर आपका कितना आ जाएगा, आंसर आपका आ जाएगा तीस, क्योंकि पंद्रह एक्स की वैल्यू आपकी डायरेक्ट निकल कर आ जाएगी कि तीन नौ, तो यहां पे कितना हो जाएगा पंद्रह। ये कर्ण जो है, कर्ण ही इसकी क्या है, रेडियस है, त्रिज्या है, तो इसकी, इसका आंसर कितना हो जाएगा पंद्रह हो जाएगा। बात समझ में आई? तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन को करना होता है। यहाँ पे दो सॉल्यूशन हमने बताए हैं। नेक्स्ट हम कॉन्सेप्ट पे चलेंगे, नेक्स्ट प्रॉपर्टी पे चलेंगे। सभी लोगों को पता होगा कि केंद्र पर बना कोण परिधि पर बने कोण के दो गुना होता है, या हम ऐसे भी कह सकते हैं कि परिधि पे बना कोण केंद्र पर बने कोण के क्या होता है, आधा होता है। जैसे यहाँ पे ये थीटा है तो ये कितना हो जाएगा, टू थीटा हो जाएगा। जैसे यहाँ पे आप जानते हो हमेशा ये पूरा 180 डिग्री होता है, 180 डिग्री होता है, ये 180 डिग्री होता है, तो यहाँ पे ये 90 डिग्री का बनेगा। तो एक प्रॉपर्टी और हम लोग सीखते हैं कि अर्धवृत्त में बना कोण हमेशा समकोण होता है। क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पर 180 बना है तो ये इसका हाफ बनेगा, मतलब 90 डिग्री का बनेगा। तो आप कहोगे सर यहाँ पे 90 डिग्री का बनेगा, तो हम इस प्रॉपर्टी को भी कहते हैं। हालांकि है यही प्रॉपर्टी कि केंद्र पर बना कोण परिधि पर बने कोण के क्या होता है, दो गुना होता है। इसी तरीके से यहां ये अधिक कोण है, ये यहां पे अधिक कोण है और यहां पे ये परिधि पे कोण बन रहा है, ठीक है, ये इसका दो गुना होगा, ठीक है, बात समझ में आई। अब देखते हैं, अगर हम बात करें यदि ओ वृत्त का केंद्र, वृत्त का केंद्र क्या है, ओ है, तो दिए गए चित्र में x का मान आपको बताना है। x आपका यहां पे प्रेजेंट है, x आपका भैया कहां पे प्रेजेंट है, ये x है, ये अगर 40 है तो ये बताओ ये क्या है, ये आपका केंद्र है। अगर ये 40 है तो ये केंद्र से परिधि तक मिलाने वाली जो रेखा होती है वो क्या होती है आपकी, रेडियस होती है, यानी कि आप कहोगे सर त्रिज्या होती है। अगर ये 40 है डिग्री है भाई, त्रिज्या बराबर है तो कोण भी बराबर होंगे, तो ये 40 हो जाएगा, 40 40 80, 40 40 80, तो पूरा 180 होता है त्रिभुज में, ये हो जाएगा सर 100। अब एक बात बताओ, यहां से अगर हम देखें ये केंद्र पर बना कोण 100 है, केंद्र पर बना कोण 100 है, और ये अगर देखो तो परिधि पे बना कोण है, और परिधि पे बना कोण कितना हो जाएगा, 100 का आधा, यानी 50 डिग्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अब हम यहाँ पे ये नहीं कर रहे हैं क्योंकि पेपर आपके चल ही रहे हैं, आपके पास इतना टाइम नहीं कि हम आपको यहाँ पे टाइम दें, आप क्वेश्चन को करो, इसीलिए हम रिकॉर्ड कर रहे हैं, लाइव नहीं कर रहे हैं कि आप आराम से बस एक बार में देख ले जाओ, ठीक है। जल्दी जल्दी से 10 क्वेश्चन 10 प्रॉपर्टीज हम लोग यहाँ पे करेंगे, ठीक है। किसी वृत्त के एक ही वृत्तखंड में बने कोण हमेशा क्या होते हैं, बराबर होते हैं। एक ही वृत्तखंड में बने कोण, जैसे ये वृत्तखंड है, पीक्यू वृत्तखंड है, ठीक है, बड़ा वृत्तखंड है, यहां पे कोण बन रहा है और इसी पीक्यू वृत्तखंड से यहां पे कोण बन रहा है, तो ये जो कोण होगा इसके हमेशा बराबर होगा। फिर देखो यहां पे एक कोण बन रहा है इसी वृत्तखंड से, इसी वृत्तखंड से, तो ये कोण इसके हमेशा बराबर होगा। फिर देखो ये पीक्यू वृत्तखंड है, पीक्यू, तो पीक्यू से एक ये बना, एक ये बना और एक ये बना, तो ये तीनों आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर होंगे, तीनों बराबर होंगे। एक ही वृत्तखंड में बने हुए कोण हमेशा बराबर होते हैं। तो ये प्रॉपर्टीज आपने हाई स्कूल में पढ़ रखी होंगी, जब आपके भाई हमारे जो टीचर थे वो तो टेंथ में हम लोगों को 10 प्रॉपर्टीज लिखवाए थे, उनको प्रूव भी कराए थे बहुत अच्छे से, तभी उनको लर्न हो गया था। अगर आपको नहीं लर्न है तब भी कोई दिक्कत नहीं, बस आप क्वेश्चन को देख के जाएंगे, आपसे आराम से आंसर आ पाएगा। दिए गए चित्र में केंद्र और दिए गए चित्र में केंद्र ओ और ए बी जीवा है, केंद्र ओ और ए बी क्या है, यहां पे जीवा हो जाएगी, ठीक है। केंद्र ओ दिया गया होगा। In the given figure A B is a chord And P and Q are two points on the circle such that A Q B, A Q B, सीधा सीधा आपको देखना है ए क्यू बी यहां पे कितना है, 54 डिग्री है, 54 डिग्री। तो ये वृत्तखंड है, इस वृत्तखंड से Q जो डिग्री है वो कितना है, तो आपको कहोगे सर Q का एंगल है 54 डिग्री। अब यहां से AP भी आपसे पूछ रहा है, A P और B, तो ये भी कितना हो जाएगा आपका 54 डिग्री हो जाएगा। 54 यानी 54 डिग्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। किसी को कोई तकलीफ नहीं हुई होगी, बिल्कुल आराम से इस क्वेश्चन को आप कर लोगे। अगर इस तरीके से क्वेश्चन अगर आ जाए के पेपर में तो उसको छोड़ के मत आना भाई, इसको छोड़ के मत आना, ठीक है। दिए गए चित्र में B Y X, B Y X, B Y X ये आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। यहां पे बी वाई एक्स आपसे पूछा जा रहा है, आपको सर ये 45 है, ये 45 है। अगर इस वृत्तखंड से, इस वृत्तखंड से ये 45 डिग्री है तो ये कितना होगा, ये भी 45 डिग्री ही होगा ना, 45 डिग्री ही होगा। आप कहोगे सर बिल्कुल, ये भी कितना होगा, 45 ही डिग्री होगा। आप जानते हो कि अगर हम देखें एक त्रिभुज में, एक त्रिभुज में ये जो आपका त्रिभुज बना है, इस त्रिभुज में तीनों कोणों का योग कितना होता है 180, 50 और 40 कितना हो गया 95, अगर 90 होता तो 90 ये भी होता, मतलब यहां पे कितना हो जाएगा 85 हो जाएगा। ये पूरा एंगल कितना हो जाएगा 85 हो जाएगा। भाई 50 40 90 होता है, 5 ज्यादा है तो इधर 90 में से 5 कम कर दो तो कितना हो गया 85 डिग्री। पूरा बी वाई एक्स जो होगा वो आपका कितना आ जाएगा बी, यानी कि 85 डिग्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? अगर बात आपको समझ में आ रही है तो एक बार आपसे गुजारिश है कि वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा, जितने लोग अभी फॉर्म पेपर को नहीं दिए हैं और जितने लोग पेपर देने वाले हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे, जो अभी हमने आपको बताया है कि वृत्त में बना, अर्धवृत्त में बना कोण जो होता है वो समकोण होता है, ठीक है। वृत्त के किसी बिंदु पर कोण, अगर आप देखोगे अर्धवृत्त में बना जो कोण होगा वो हमेशा क्या होगा, समकोण होगा। क्यों होता है आपको पता ही है, अभी हमने आपको बताया। इस पे एक हम लोग क्वेश्चन करेंगे, केंद्र ओ वाले एक वृत्त का व्यास, केंद्र ओ वाले एक वृत्त का व्यास, तो हम लोग पहले क्या बनाएंगे, एक वृत्त बनाएंगे यहां पे, ठीक है। एक प्यारा सा, एक प्यारा सा यहां पे क्या हम बनाएंगे, एक वृत्त बनाएंगे। यहां पे इस तरीके से हमने क्या बना लिया, एक वृत्त बना लिया। अब क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि केंद्र ओ वाले एक वृत्त का व्यास कितना है, ए बी है। वृत्त का व्यास हमने कितना कर दिया, ए बी कर दिया, ए बी कर दिया। ओ हमने क्या कर दिया, इसका केंद्र कर दिया। ए और बी आपका क्या हो गया, ये व्यास हो गया। ए बी के किसी भी ओर वृत्त पर दो बिंदु सी और डी इस प्रकार हैं, एक ही तरफ सी और डी, यानी चाहे इधर आप सी डी कर लो और चाहे आप सी डी को यहां पे कर लो। तो हम कह रहे हैं कि सी डी को हमने इधर कर लिया, थोड़ा ये क्या रहेगा हमको सीधा लगेगा देखने में, ठीक है। सी डी हमने इस तरीके से कर लिया। अब आपको क्या देखना है, अब आप कहोगे सर अगर हम CD को इस तरीके से कर लेंगे, आगे आपसे क्या कहा जा रहा है, सी ए बी बावन है, सी ए बी बावन, तो आपने इसको क्या कर दिया, ये 52 डिग्री हो गया, ये 52 डिग्री हो गया। आगे बढ़े A B D, A A B और डी, ये वाला जो कोण है ये इनका कितना है, सैंतालीस डिग्री है, 47 डिग्री है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। सी ए डी और सी बी डी के मापों में अंतर आपको बताना है। पूछ क्या रहा है आपसे, देखो सी ए डी कहां पे है, सी, सी ए और डी, मतलब हम इसको इससे मिला देंगे, सी ए डी, सी, सी और बी और क्या है, डी, सी बी डी, ये देखो सी बी डी, ठीक है, हम इसको इससे मिला देंगे सी बी डी, मतलब इस वाले एंगल का इस वाले एंगल को निकालना है और इस वाले एंगल को निकालना है, इन दोनों एंगलों को हमको निकालना है। अब ये एंगल्स कैसे निकलेंगे बताओ, थोड़ा सा दिमाग लगाओ अपना। तो आप कहोगे सर अर्धवृत्त में बना कोण क्या होता है, समकोण होता है। अगर हम इस वाले, अगर हम इस वाले ट्रायंगल की बात करें, इस वाले ट्रायंगल की बात करें, इस वाले ट्रायंगल की, तो आप कहोगे सर यहां पे ये तो 90 डिग्री होगा, ये बावन है तो ये कितना हो जाएगा 38। सिर्फ इसकी बात अगर हम करें, इसकी बात करें तो ये कितना हो जाएगा 38 डिग्री हो जाएगा। फिर अगर हम देखें सर इस वाले एंगल में, इस वाले एंगल में, तो ये भी कितना है, ये 90 डिग्री हो जाएगा, ये 47 है तो ये कितना हो जाएगा भाई 43 डिग्री हो जाएगा। कितना हो जाएगा, ये पूरा जो कोण होगा ये कितना हो जाएगा 43 डिग्री हो जाएगा। अब जानते हो पूरा कोण जो हमारा है वो 52 डिग्री है, तो 52 डिग्री में से 43 चला जाएगा, बावन में से 43 चला जाएगा, 9 डिग्री यहां पे बचेगा, ठीक है, 9 डिग्री यहां पे बचेगा। अरे हाँ कि ना, 9 डिग्री आपका क्या बचेगा, यहां पे बचेगा। उसके अलावा ये पूरा सैंतालीस है, 38 है, तो सात दो नौ, नौ डिग्री यहां पे भी बचेगा। फिर से समझना, हम बता रहे हैं कि 90 डिग्री अर्धवृत्त में बना कोण 90 डिग्री होता है, सैंतालीस नब्बे, तो 180 पूरा करना है, ये 90 है तो इनका इनका योग 90 होना चाहिए। तो आप कहोगे सर, आप कहोगे सर यहां पे 43 होगा और 47 होगा तो 90 बनाएगा, तो इसकी जो वैल्यू हो जाएगी वो 43 हो जाएगी, इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी 47 हो जाएगी, पूरा आपका कितना है 38 हो जाएगी, पूरा आपका 47, तो 9 डिग्री, ये 9 डिग्री, दोनों का अंतर जो आ रहा है आपका कितना आ रहा है, अब बहुत खुशी के साथ में आप कहोगे 0 डिग्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो बार बार वीडियो को एक दो बार आप देख लोगे तो आपको बात समझ में आ जाएगी, ठीक है, बात समझ में आ जाएगी। थोड़ा वीडियो को स्लो कर लो, ठीक है, स्पीड स्लो कर लो, आप आराम से वीडियो को देख लो, बार बार देख लो, ऐसा तो है नहीं कि आप देख नहीं सकते हो, आराम से देख लो, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी आप देखिए, नेक्स्ट प्रॉपर्टी में जीवाएं एक बाहरी बिंदु पर प्रतिच्छेदित करती हैं। बहुत ही प्यारी प्रॉपर्टी जो बहुत बार क्वेश्चन यहां से पूछा गया है, बहुत बार क्वेश्चन यहां से पूछा गया है। अगर दो जीवाएं हैं, जैसे सीडी है और एबी है, सीडी और एबी, ये आगे बढ़ती हैं तो बिंदु ये बाहर कहीं पे मिलती हैं, मतलब एक दूसरे को बाहर प्रतिच्छेदित करती हैं। याद रखना हमेशा ये बाहर प्रतिच्छेदित करती हैं, तो आप किस फॉर्मूले को लगाएंगे, तो आपको फॉर्मूला यहां पे लगाना होगा आपको फॉर्मूला जो यहां पे लगाना होगा वो लगाना होगा बीपीडी बराबर x माइनस वाई और बटे दो, x माइनस वाई बटे दो, मतलब आपको ये वाला एंगल पूछा जाएगा बी, पी और डी। आपको इस वाले एंगल से इस एंगल को घटाना है और उसका आधा कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक वृत्त की दो जीवाएं, यहां पे वृत्त हम बनाएंगे, ठीक है। हम वृत्त को पहले यहां पे क्या करेंगे, बनाएंगे। एक वृत्त की दो जीवाएं हैं यहां पे, ठीक है। चलिए देखते हैं, एक वृत्त की दो जीवाएं हैं, आपने इस तरीके से दो जीवाएं बना ली, ठीक है। इस तरीके से दो जीवाएं ए बी और सी डी, ए बी और सी डी, ठीक है। केंद्र ओ है, कोई बात नहीं है। एक दूसरे को बिंदु, एक्सटर्नल बिंदु पी पर मिलती हैं। ए ओ सी की बात करें, ए ओ सी की अगर हम बात करें, ए ओ सी 100 डिग्री है, ए ओ सी 100 डिग्री है और B O D, B O D ये 40 डिग्री है। ये कितना है, 40 डिग्री है। तो पूछ रहा है बीपीडी बता दीजिए, बी, पी और डी, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो आप बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। आप आराम से निकाल सकते हैं कि सर इनका डिफरेंस होगा कितना, 60 है 40, अच्छा ये 60 है, ठीक है, यहां पे आप 60 कर लो, ये कितना है, 60 डिग्री है। 60 और 100 का डिफरेंस, 100 माइनस 60 बटे कितना कर दोगे 2, यानी कि 40 बटे 2, आंसर कितना आ जाएगा 20। ये सब लिखने की जरूरत नहीं है, आपको बात बस पता चल जानी चाहिए कि इस तरीके का क्वेश्चन आएगा तो हम कैसे इजिली कर सकते हैं। इस तरीके का क्वेश्चन अगर आएगा तो हम कैसे इजिली कर सकते हैं। अब डायग्राम भी आपको खुद ही बनाना पड़ेगा, ठीक है। देखो कभी भी वृत्त के अंदर इस तरीके से समलंब चतुर्भुज आ जाए, समलंब चतुर्भुज जानते हो ना, समलंब चतुर्भुज जानते हो, आमने सामने की भुजाएं क्या होंगी यहां पे आपकी, आमने सामने की भुजाएं समांतर होंगी और दो असमांतर होंगी। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, समलंब चतुर्भुज बोलते हैं, ठीक है। ये एक वृत्त के अंदर है, एक CIRCLE के अंदर है। डीएसी अगर आपसे पूछेगा डीएसी तो आपको बताना है 90 माइनस टू बीएसी, टू बी ए और सी। अब होगा क्या, इस क्वेश्चन में आपको बीएसी गिवन होगा, इस क्वेश्चन में बीएसी आपको कुछ तो दे रखा होगा ना, बीएसी दे रखा होगा, या आपको हो सकता है डीएसी दे रखा हो, ठीक है, हो सकता है डीएसी दे रखा हो, हो सकता है बीएसी दे रखा हो। तो आपको क्या करना है, डायरेक्ट आप देखोगे कि सर केंद्र वाले वृत्त में, ओ केंद्र वाले एक वृत्त में एबी एक व्यास है, एबी एक व्यास है, यहां पे हम लिखेंगे, ठीक है, ओ केंद्र वाले एक वृत्त में एबी एक व्यास है, ठीक है, एबी एक व्यास है, ए और बी यहां पे हमने लिख दिया, ए बी एक व्यास है और सी डी एक ऐसी जीवा है कि A B C D, A B C D, ठीक है, ए बी और सी डी एक ऐसी जीवा है, ए बी सी डी एक समलंब चतुर्भुज हो जाते हैं। बी ए सी यहां पे आपको दे रखा है, बी ए सी कितना 40 डिग्री दे रखा है, 40 डिग्री दे रखा है। सी ए डी पूछ रहा है, देखो सी ए डी पूछ रहा है, मतलब इसको हम अल्फा मान लेते हैं, ठीक है। ये आपसे पूछा जा रहा है, आपसे अल्फा की वैल्यू पूछी जा रही है। डायरेक्ट हमने शॉर्टकट क्या बताया, आप जानते हो, शॉर्टकट नहीं भी आप लगाओगे तो आप जानते हो अगर ये व्यास है तो ये 90 डिग्री बनेगा। कितना बनेगा? ये 90 डिग्री का कोण बन रहा होगा। अगर ये 90 डिग्री है तो ये कितना हो जाएगा? 50 हो जाएगा। ये 40 है तो ये कितना हो जाएगा? ये भी हमारा 40 हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा? 40। अब जानते हो आप, ये 50 अगर हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा? एक सौ, एक सौ तीस हो जाएगा। 50 30 80, तो 40 30 70, अल्फा की वैल्यू कितनी आ जाएगी? 10 डिग्री आ जाएगी यहां से निकल के। अगर आपको प्रॉपर्टी नहीं पता है तो कैसे, 50 और 130 कितना होता है? 180 होता है, क्योंकि चक्रीय चतुर्भुज भी तो है, चक्रीय चतुर्भुज भी तो है, इसके चारों वर्टेक्स एक CIRCLE पे हैं और चक्रीय चतुर्भुज के आमने सामने के कोणों का योग 180 अंश होता है, तो अगर 50 है तो 180 हो जाएगा। ये समांतर होती है समलंब चतुर्भुज में, तो अगर आप देखोगे ये जेड शेप बन रहा है तो ये अगर 40 है तो ये भी कितना हो जाएगा? 40, तो 40 और यहाँ पे 130, 170 हो गया, तो बचा हुआ कोण 10 हो जाएगा। तो ये चीज हम कह रहे हैं आपको दिमाग लगाना ही नहीं है, आपको दिमाग लगाना ही नहीं है। हमेशा बीएसी आपका दिया होगा, सी ए डी जब आपसे पूछेगा, कोण सी ए डी आपसे पूछेगा, तो आपको क्या कर लेना है, डायरेक्ट 90 माइनस 90 माइनस दो गुणे चालीस, दो गुणे चालीस यानी 10 इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, 10 इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, ओ केंद्र वाले किसी वृत्त में एसी तथा बीडी दो जीवा हैं, एसी, ए, सी और बीडी दो जीवा हैं। एसी तथा बीडी को बाहर मिलाने पे ई पे मिलते हैं। ए बी व्यास है, ए बी क्या है, डायमीटर है, तथा ए ई बी एक्स डिग्री है। इसको क्या कह रहे हैं, ये ए ई बी कितना दे रखा है यहाँ पे, एक्स डिग्री दे रखा है। ठीक है, ए ई बी कितना दे रखा है, एक्स डिग्री दे रखा है। आपसे पूछ रहा है D O C, D O और सी, ये वाला एंगल आपसे पूछा जा रहा है, ये वाला एंगल आपसे पूछा जा रहा है। तो कभी भी आपके पास ये वाला एंगल दिया हो और ये वाला एंगल पूछे और ये व्यास हो, ये व्यास हो, तो आपको क्या कर देना है, डायरेक्ट 180 माइनस टू ए ई बी, ठीक है, 180 माइनस टू ए ई बी आपको करना है। जैसे यहाँ पे कौन केंद्र ओ वाले एक वृत्त में ए सी बी डी दो जीवाएं हैं, ए सी और बी डी बढ़ाए जाने पर ई पर मिलती हैं, बिल्कुल सेम वही लैंग्वेज है। यदि ए बी व्यास है बिल्कुल सही, ए ई बी एक सौ अड़सठ है, तो डीओसी आपसे पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, डीओसी। तो डायरेक्ट बताओ डीओसी जो हमारा होगा वो कितना होगा, 180 माइनस दो गुणे 68 हो जाएगा। 180 माइनस 68 टू जा कितना हो जाएगा, दो अट्ठे दो अट्ठे सोलह, दो छंग बारह, एक तेरह, एक सौ छत्तीस हो गया और आपका यहां से कितना आ जाएगा, चौवालीस डिग्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चौवालीस डिग्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। बताइए बात समझ में आ रही है? तो इसी तरीके से आपको क्वेश्चंस को करना होता है। अब ऐसा नहीं है कि 20-25 मिनट में हम सारा GEOMETRY आपका खत्म कर सकते हैं, लेकिन जो क्वेश्चन एक्सपेक्टेड है, जो बस आप देखोगे और आपको अगर ये चीजें नहीं पता होंगी तो आपको को मतलब दिक्कत हो सकती है, आप क्वेश्चन लगाने में आपको दिक्कत हो सकती है, आपको वहां पे टाइम कंजम्पशन आपका ज्यादा हो सकता है। देखो यहाँ पे R1 है, R2 है, डायरेक्ट आप देखो कभी भी संकेंद्री वृत्त हो, एक वृत्त है फिर उसके आगे दूसरा वृत्त है, दोनों वृत्तों का जो केंद्र है वो सेम है। तो यहाँ पे त्रिज्या 15 सेंटीमीटर और 9 सेंटीमीटर वाले दो संकेंद्री वृत्त हैं। बड़े वृत्त की त्रिज्या, बड़े वृत्त की जीवा की लंबाई कितनी होगी जो छोटे वृत्त पर वृत्त पर क्या करता है, स्पर्श करता है, छोटे वृत्त पर क्या करता है, स्पर्श करता है। बस इस तरीके से आपको बनाना है, इस तरीके से आपको बनाना है। एक है पंद्रह और एक कितनी है, एक है कितनी, आप कहोगे सर ये पूरी है पंद्रह और ये कितनी है, नौ है, और ये पूरी कितनी है, पंद्रह है। इस तरीके से हम लिख देते हैं, ठीक है। बड़े वृत्त की जीवा, बड़े वृत्त की जीवा ये है और इसकी ये क्या है, स्पर्श रेखा है। जो छोटा वृत्त है इसकी स्पर्श रेखा स्पर्श कर रही है और इसकी ये जीवा है, इसकी लंबाई आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो एसी बराबर आपका होगा, एसी बराबर जो आपका होगा वो रूट के अंदर आर वन स्क्वायर, ठीक है, माइनस are to square हो जाएगा। मतलब पंद्रह का स्क्वायर माइनस नौ नवा इक्यासी का, नौ नवा इक्यासी हो जाएगा। पंद्रह का स्क्वायर होता है 225 और माइनस कितना कर देंगे, इक्यासी कर देंगे। 225 माइनस इक्यासी कर देंगे, आप कहोगे सर 225 माइनस इक्यासी कितना हो जाएगा, 25, और इधर कितना चला जाएगा आपका इक्यासी है, तो यहाँ आपका बचा चार और यहाँ पे कितना बच जाएगा आपका चौदह बच जाएगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो, अगर एसी बराबर आप देखोगे, एसी बराबर रूट से निकालोगे, यहाँ पे बचेगा आपका बारह, एसी बराबर बारह आपका आया है, ए और सी बराबर आपका कितना है, बारह है। ये वैल्यू अगर बारह है तो पूरी जीवा की लंबाई क्या हो जाएगी, दोगुनी हो जाएगी, यानी ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बारह दूना चौबीस। ठीक है भाई, बात समझ में आई। ये अगर बारह है तो ये भी बारह होगी, यानी ये पूरी जो होगी आपकी चौबीस भुजा हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यदि चतुर्भुज एबीसीडी के अंदर एक वृत्त बना है, चतुर्भुज है एबीसीडी के अंदर एक वृत्त बना है, तो AD plus BC, AB plus CD होता है, याद रखना, डायरेक्ट डायरेक्ट आपको प्रॉपर्टी बता रहे हैं, ठीक है। जैसे यहां पे आपको 10 दे रखा होगा कि ए बी 10 है और बी, और यहां पे कोई बिंदु दे दिया, मान लो ओ दे दिया, ठीक है, आपको इस तरीके से दे देगा कि ओ दे दिया, बी ओ सिक्स दे दिया, फिर उसके बाद में आपको ये दे दिया पूरा सी डी कितनी है, सी डी मान लो आपको दे दिया 9 है, और इसमें आपकी एन कर देते हैं, एन नहीं है, एनसी जो है वो सात है। तो आप इस तरीके से बनाओगे तो आपके पास जो डेटा दे रखा है दस, छह और सात। अब एक बात बताओ, अगर ये अगर ये आपकी सात है तो क्या ये सात नहीं होगी? ठीक है, आप जानते हो जो जीव स्पर्श रेखाएं होती हैं, ठीक है, स्पर्श रेखाएं होती हैं बाहरी बिंदु से समान समान भुजा होती है, समान लेंथ की होती है। तो ये अगर सात है तो ये भी कितनी होगी, सात होगी। ये पूरी नौ है तो ये कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी। एक्स की वैल्यू आपसे पूछा जा रहा है तो डायरेक्ट आपको क्या करना है, एडी की वैल्यू है एक्स प्लस बीसी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये सात और ये छह, कितना, सात छह हो गया तेरह। फिर ये पूरी हो गई दस और ये कितनी हो जाएगी, सात दो नौ हो जाएगी, सात दो नौ हो जाएगी। तो आप कहोगे सर एक्स बराबर जो हमारा बचा उन्नीस माइनस तेरह, उन्नीस माइनस तेरह बराबर कितना हो जाएगा, छह इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, छह इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो भैया छह इस क्वेश्चन का इस तरीके का क्वेश्चन आए तो आपको घबराना नहीं है, बस अपना क्या करना है, अपनी प्रॉपर्टी यहां पे लगा देनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ओ केंद्र वाले किसी वृत्त में बाह्य बिंदु पी से दो स्पर्श रेखाएं पीए, बाह्य बिंदु पी है, पीए और पीबी दो स्पर्श रेखाएं खींची गई और आर तथा एस वृत्त पर दो बिंदु हैं, आर तथा एस दो वृत्त पर इस तरीके से बिंदु हैं। तो यहां पे आपको कुछ भी नहीं करना है, बहुत सिंपल प्रॉपर्टी है, बहुत सिंपल प्रॉपर्टी है। बस आपको एक बार देखना है कि ये अगर टू थीटा दिया है, ठीक है, ये अगर टू थीटा है, ये अगर टू थीटा है साथी, अगर ये टू थीटा है तो आप देखो एपीबी अगर टू थीटा है, ठीक है, एपीबी अगर टू थीटा है, टू थीटा है तो then AOB, AOB मतलब बीच वाला केंद्र पर बना 180 माइनस टू थीटा कर दो, एआरबी, एआरबी 90 माइनस थीटा कर दो, और एएसबी अगर आपको करना है तो 90 प्लस थीटा कर दो, कितना, 90 प्लस थीटा कर दो। बात समझ में आई? ओ केंद्र वाले किसी वृत्त पर दो बिंदु पी तथा क्यू, आर बिंदुओं पी तथा क्यू के बीच लघु चाप पर स्थित कोई बिंदु है, वृत्त के बिंदु पी तथा क्यू पर खींची गई स्पर्श रेखा एक दूसरे को बिंदु, एक दूसरे से बिंदु किस पे मिलती है, पी पे मिलती है, बाहर पी पे मिलती है। यदि पी एस क्यू बराबर 20 है, पी एस क्यू बराबर 20 है, तो हम इसको इस तरीके से बनाएंगे, ठीक है, इस तरीके से बनाएंगे ये पी एस क्यू। फिर से देखने, ओ केंद्र वाले किसी वृत्त पर दो बिंदु पी क्यू, पी और यहां पे क्या है, क्यू है, पी क्यू है, आर बिंदुओं पी तथा क्यू के बीच लघु चाप पर स्थित है, ठीक है, तो आर यहां पे हम स्थित कर देंगे, लघु चाप पर स्थित है, ठीक है, लघु चाप पर स्थित है, आ, स्थित कोई बिंदु है। वृत्त के बिंदु P तथा Q पर खींची गई स्पर्श रेखा एक दूसरे को S पे काटती हैं, तभी तो यहाँ पे पी एस क्यू है, ठीक है, बिल्कुल सही है। ये कितना है, 20 डिग्री है। अब यहां पे आप देखोगे ये लघु चाप हो गई, ये आपकी दीर्घ चाप हो गई और ये आपका केंद्र पर बना हुआ कोण हो गया, ये आपका केंद्र पर बना हुआ कोण हो गया। तो आप कहोगे सर अगर हम देखें तो ये तो हमारा टू थीटा होता है, तो टू थीटा की वैल्यू तो यहाँ पे 20 डिग्री दे रखी है, तो थीटा की वैल्यू यहाँ पे 10 डिग्री हो जाएगी। हाँ कि ना? आपसे पूछा जा रहा है P R Q, P R Q यानी लघु चाप, लघु चाप, ठीक है, ये 90 माइनस थीटा होता है और ये 90 प्लस थीटा होता है। तो आप कहोगे सर अगर हम पी आर क्यू की वैल्यू देखें, पी आर क्यू की वैल्यू देखें तो 90 प्लस कितना हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। 90 प्लस थीटा, थीटा आपका कितना आ चुका है, 10 आ चुका है, यानी 90 प्लस 10 कितना हो जाएगा, 100 डिग्री। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। बताइए सभी को बात समझ में आ रही क्या? नहीं भी समझ में आ रही तो आप इसको रटो भाई, आप इसको रटो। आप इतना टाइम आपके पास नहीं है कि आप एक एक चीज क्या करोगे, एक एक चीज का इवोल्यूशन देखोगे, एक एक चीज का प्रूफ देखोगे। डायरेक्ट देखो यार क्या करना है। टू थीटा की वैल्यू ट्वेंटी कर दी, थीटा दस आ गया। ये वाली वैल्यू हमने बताई थी, अगर इसकी इसका मान पूछे, लघु चाप पे अगर आपसे पूछे तो 90 प्लस थीटा करते हैं, इस पे पूछे तो नब्बे माइनस थीटा करते हैं, ए आर बी पूछे 90 माइनस थीटा करते हैं, ये पूछे तो एक सौ अस्सी माइनस थीटा करते हैं। कोई भी दिक्कत नहीं है, कोई भी तकलीफ नहीं होगी, ठीक है, आप आराम से कर ले जाओगे। अब देखो लास्ट क्वेश्चन पे चल रहे हैं, आज का लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन होने वाला है। तो लास्ट क्वेश्चन देखने से पहले हम आपसे बता रहे हैं कि कभी भी कभी भी आप देखोगे, अ, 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 चलो यहाँ पे थोड़ी चीजें समझनी है, बस लास्ट कॉन्सेप्ट आपको बता रहे हैं, क्वेश्चन आपको खुद ही करना है, लास्ट कॉन्सेप्ट आपको बता रहे हैं, क्वेश्चन आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ही है, ठीक है। कसम है आप सभी को, अगर बातें आपको सारी समझ में आई होंगी तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करेंगे, ठीक है भाई। चलिए देखते हैं, थोड़ी सी प्रॉपर्टी आपको समझानी है। जैसे यहाँ पे एक वृत्त ले लिया, ठीक है, यहाँ पे एक वृत्त ले लिया और यहाँ पे एक वृत्त ले लिया, ठीक है, ये ले लिया। चलो देखते हैं इस बार, ठीक है, ला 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 ला, इस तरीके से छोटे छोटे वृत्त ले लेते हैं, दिखेगा, ठीक है। चलो हाँ, ऐसा कर देते हैं, ठीक है। अब देखो बहुत छोटी छोटी प्रॉपर्टीज हैं, आप जानते हो कि अगर दो रेखाएँ, दो रेखाएँ हैं, ठीक है, 90 डिग्री पे काटें या 90 डिग्री पे ना काटें, ए बी जीवा और सी डी जीवा, ये परस्पर क्या काटती हैं, ये एक दूसरे को पी पर काटती हैं। तो आपको बस जहाँ पे काटती हैं उसको पकड़ना है, क्योंकि बहुत लोगों को ये चीज याद नहीं होती है। जहाँ काटती है तो आपको पी से डी तक जाना है, तो पी डी गुणे पी और सी, पी सी हो गया बराबर पी गुणे पी बी हो गया, ठीक है, गुणे पी और ए हो जाएगा, पी और ए। तो एक फॉर्मूला आपका ये बन गया।
एक फॉर्मूला भैया आपका ये तैयार हो गया, देखो ये फॉर्मूला आपका तैयार हो गया, ठीक है। याद कैसे करना है, पीसी गुणे पीडी, पीए गुणे पीबी हो जाएगा। अब आपका क्या होता है, अब आपका क्या होता है कि हो सकता है ये जो आपकी रेखाएं हैं, जो जीवाएं हैं, ये वृत्त के बाहर निकल जाएं, हो सकता है ये वृत्त के क्या हो जाएं, बाहर निकल जाएं, ये जीवा ना होके ये छेदक रेखा बन जाए। तो आप देखोगे sir A B C D P पे मिलती हैं, कहां पे मिलती हैं, पी पे मिलती हैं। तो हमने कहा आपको याद रखना है पी कहां पे मिलती हैं, पी पे। तो पीबी, पीबी गुणे पीए, पीए। अब बहुत लोग यहां क्या करते हैं, ए बी गुणे बीपी, नहीं, जहां पे काटता है वहां से सब दोनों पॉइंट को लेना है। पीबी ले लिया, अब पीए ले लो, ठीक है, ये किसके बराबर होगी, तो आपको सर पीडी ले लो और फिर, फिर क्या ले लो, पीडी ले लो और फिर सीडी ले लो, पीडी ले लो और फिर सीडी ले लो, पीडी ले लो और क्या है यहाँ पे पीसी ले लो, ठीक है, पीडी ले लो, पीडी और पीसी ले लो। तो आप कहोगे सर ये हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, मतलब ये प्रॉपर्टी हो जाएगी। आप इस तरीके से प्रॉपर्टी देखने को पाते होंगे। अच्छा, इसी तरीके से एक और प्रॉपर्टी होती है कि एक इस तरीके से होता है, ठीक है, एक इस तरीके से होता है और एक छेदक रेखा होती है, ठीक है, एक छेदक रहते हैं। मान लो ये टी हो गया, ये पी हो गया, ये ए और बी हो गया। तो यहां पे आप देखो आपको क्या करना है, ये छेदक रेखा तो है नहीं, ये तो स्पर्श रेखा हो गई। तो आप डायरेक्ट देखो पीटी का स्क्वायर जो होगा बराबर पीए, वही सेम चीज पीए पीबी, पीए गुणे पीबी, जहां पे काटता है बस आपको वो चीज देखनी है, जहां पे काटता है उस पॉइंट को देखनी है, यहां पे स्क्वायर हो जाएगा और पीए गुणे पीबी हो जाएगा। ये आपकी प्रॉपर्टी हो गई। अब इस पे बेस्ड आपको डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है, जैसे ये चार दे दिया, ये तीन दे दिया, ये एक्स दे दिया, ये पांच दे दिया, फिर ठीक है ये कितना दे दिया, पांच दे दिया, एक्स की वैल्यू पूछ ली, तो क्या नहीं कर पाओगे यार। सिंपल सिंपल सी चीजें हैं, बस आपको रिवाइज करने के लिए हम दे रहे हैं, ठीक है, सिंपल सिंपल सी चीजें हैं, रिवीजन के लिए हमने दी है। एक वृत्त की जीवाएं ए बी और सी डी ई पर इस तरीके से प्रतिच्छेद करती हैं कि एक दूसरे पर लंबवत हैं। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है साथियों, क्वेश्चन पेपर में आपके आया हुआ है, ठीक है, पेपर में आपके आया हुआ है कि इस तरीके से 90 डिग्री पर क्या करती हैं, ये लंबवत हैं। कौन, ए बी और सी डी। हमने लिख लिया ए बी सी और डी लिख लिया। ई पर प्रतिच्छेद करती हैं, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। अब खंड ए ई, ई बी और ई डी की लंबाई क्रमशः ए ई, ए ई, ई बी, ठीक है, ई डी, तो आप कहोगे सर दो दो छह और यहां पर कितना हो गया तीन, दो छह तीन, ए ई ई बी, ए ई दो, ई बी छह, ई डी तीन, ठीक है, ईडी तीन। तो आप कहोगे सर इसकी हमें लंबाई नहीं पता है, इसकी हमें लंबाई नहीं पता है। और इससे पहले हम अपनी प्रॉपर्टी पे आ जाएं, यहां पे कभी भी ये 90 डिग्री है, ठीक है, ये 90 डिग्री मान के आपको चलना है। कभी भी ये 90 डिग्री पे अगर काट रहा होगा, कभी भी ये 90 डिग्री पे काट रहा होगा और इसमें आपसे रेडियस अगर पूछ ली जाए, क्या पूछा जाए, अगर आपसे रेडियस पूछी जाए तो आपको क्या करना है, AP square BP square, AP square plus BP square, CP square plus DP square. देखो AP square plus PD square, CP square plus BP square, मतलब अगर x है, ये y है, ये p है और ये q है, तो आपको यहां पे क्या करना है, सिंपली अगर r आपको देखना है तो आपको क्या करना है, x square plus y square plus p square plus q square हो जाएगा और अपॉन में टू हो जाएगा, और आपको यहां पे रूट लगाना है, यहां पे आपको रूट लगाना है, डायरेक्ट आपका आंसर आएगा। फिर अगर ये चीज आपकी मिली हुई है, अगर ये चीज आपकी मिली हुई है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, बहुत बार आपके एग्जाम में पूछी गई है, तो इस तरीके से अगर प्रॉपर्टी आएगी तो डायरेक्ट आप देखो यहां पे ये दो चीजें दे रखी हैं, तो डायरेक्ट आपको क्या करना है, BC square BC square plus AD square और बटे दो, आर यहां से निकल कर आ जाएगा। लेकिन यहां पे ये 90 डिग्री पर काटते हैं, 90 डिग्री पर काटती हैं, ठीक है, काटती हैं, जीवा 90 डिग्री पर काटती हैं, जीवा जीवा 90 डिग्री पर काटती हैं, ये आपको समझ के चलना है। जीवा 90 डिग्री पर ही काटेंगी, तब AP square PD square CP square BP square बटे दो कर देना है। अब इस क्वेश्चन का आंसर क्या आप बता पाओगे? देखो ये दो है, तीन है, छह है। सर इसमें पूछ रहा है उस वृत्त की व्यास बता दीजिए, तो हम रेडियस निकाल लेंगे, रेडियस का दो गुना कर देंगे, बात बिल्कुल कंफर्म है। हम रेडियस का दो गुना कर देंगे, हमारा क्या आ जाएगा, व्यास आ जाएगा। देखना आपको क्या है सर, एक्स नहीं है, तो क्या एक्स नहीं निकाल पाओगे भाई? एक्स गुणे तीन बराबर दो गुणे छह, जो ये प्रॉपर्टी हमने आपको बताई, अगर ये आपको निकालना है तो इसकी गुणा इसकी गुणा इसके गुणा इसके गुणे के बराबर हो जाएगा। तो यहां से आप क्या निकाल लोगे, यहां से आप निकाल लोगे तीन गुणे एक्स दो गुणे छह, और इस तरीके से आप अपने क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। कमेंट बॉक्स में क्या करेंगे, कमेंट करेंगे। आशा करते हैं कि आपको जानकारी अच्छी लगी होगी और पूरा रिवीजन आपका GEOMETRY का हुआ होगा, मतलब GEOMETRY में CIRCLE का आपका रिवीजन हुआ होगा, ठीक है। अगर आपको चीजें अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों में, अपने भाइयों में, अपने रिश्तेदारों में चीजों को शेयर करिएगा और कमेंट बॉक्स में प्यार जरूर शो कीजिएगा। धन्यवाद आप सभी का।